दोस्तों, आप अपने स्क्रीन पे ये जो एक आध्यात्मिक गुरु हैं, इनको आप जो देख पा रहे हैं, इन्हें सदगुरु के नाम से जानते हैं और ये isha foundation के संस्थापक के रूप में इनको भारत में जाना जाता है। काफ़ी फेमस हैं सोशल मीडिया पे, काफ़ी इनकी जो फिलोसॉफी है, इनके जो विचार हैं वो आपने देखे होंगे। तो अभी ये चर्चा में क्यों है? दरअसल Madras High Court के ऑर्डर पे लगभग डेढ़ सौ बटालियन यानी कि डेढ़ सौ पुलिस बटालियन के द्वारा इनके isha foundation पे रेड मारी गई और उस रेड के संदर्भ में कुछ विशेष बिंदु निकल के आए। मामला कुछ ऐसा था कि दो जो एक पिता थे उनके द्वारा उनकी जो दो बेटियां थीं उनके द्वारा ये आरोप लगाया गया था कि उनकी बेटियां वहां पर फंसी हुई हैं, उनके साथ कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो नहीं होनी चाहिए। उनके द्वारा और कई सारे आरोप लगाए गए थे। हम पूरे प्रकरण को जानने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है Shubham Sisodia, let's crack UPSC CSE Hindi पे आपका स्वागत है। अब दोस्तों, आप ये कहेंगे कि हमारे लिए क्यों जरूरी है ये, हमें क्यों पढ़ना चाहिए ऐसा मामला? तो मैं आपको बता दूं, दरअसल ये जो कोर्ट के द्वारा जो ऑर्डर दिया गया था, इसमें हमारे एग्जाम के लिए पॉलिटी का एक पॉइंट छुपा हुआ है। वो पॉइंट है रिट्स का, यानी कि जो हमारे कोर्ट के द्वारा जो ऑर्डर होते हैं। और अगर हम स्पेसिफिकली रिट के बारे में बात करेंगे तो जो हेबियस कॉर्पस यानी कि बंदी प्रत्यक्षीकरण वाला मामला है वो हमें यहां पर देखने को मिलेगा। कोर्ट के द्वारा जो आदेश जारी करा गया, जिस आदेश के थ्रू इनका जो फाउंडेशन था, isha foundation था, जिसमें हमें रेड देखने को मिली है और जो पुलिस के द्वारा, हाई कोर्ट के द्वारा जो जांच करी जा रही है उसकी क्या फाइंडिंग है, पूरा मामला क्या है, मैं आपको इस छोटे से वीडियो में सारी चीजें समझाऊंगा। उसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि हमारा जो बंदी प्रत्यक्षीकरण वाली जो रिट है किन मामलों में जारी करी जाती है, अभी Madras High Court ने इसको क्यों जारी किया है, क्या पूरा मामला है, अच्छे से हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया कि जो हमारे सदगुरु के नाम से जो आध्यात्मिक व्यक्ति हैं उनको काफ़ी जाना जाता है भारत में। isha foundation की स्थापना इनके द्वारा करी गई थी। दरअसल इनको योग गुरु के रूप में भी जाना जाता है और इनकी जो फिलोसॉफी है उसके तौर पे भी काफ़ी सारे इनके जो प्रवचन हैं वो आपने देखे होंगे, तो काफ़ी फेमस है इंडिया के अंदर ये। दरअसल एक प्रकरण आता है, एक केस आता है एक सामने, एक जो रिटायर्ड प्रोफेसर हैं उनके द्वारा एक याचिका डाली गई Madras High Court में, और Madras High Court में जो याचिका थी उनमें इनके ऊपर इनके जो फाउंडेशन है, isha foundation जिसको हम बोलते हैं, उसके ऊपर कुछ आरोप लगाए गए और आरोप बहुत ज़्यादा गंभीर थे। उन आरोपों में उन पिता के द्वारा कहा गया उनकी दो बेटी थी, उन दोनों बेटियों में से अगर हम बात करें तो जो एक बेटी थी एक अच्छे यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएट लड़की थी और एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर लड़की थी। पिता के द्वारा आरोप लगाया गया कि वो जो दोनों लड़कियां थीं उन दोनों लड़कियों का ब्रेन वॉश करा गया। दरअसल एक बेटी का डाइवोर्स हो गया था, उसके बाद योगा करने के लिए उसने ये जो isha foundation है इसको ज्वाइन किया और पिता के द्वारा आरोप लगाया गया कि उस टाइम के बाद जब उसने वो फाउंडेशन ज्वाइन किया तो isha foundation के द्वारा उसका ब्रेन वॉश किया गया और उनको बहला फुसला किया, फिर उनकी जो दिमागी स्थिति है उन सारी चीज़ों को चेंज करके उनको जबरन ज़बरदस्ती जो isha foundation है वहां पर रखा जा रहा है। जब ये पिता हाईकोर्ट के पास पहुंचे तो हाईकोर्ट के पास उन्होंने याचिका दायर करी और उन्होंने जो रिट जारी करी, उनके द्वारा जो रिट जो दायर करी गई कोर्ट में उसका नाम है बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी कि हेबियस कॉर्पस। मैं आपको एंड में ये भी बताऊंगा कि किन कंडीशन में इसको इशू कराया जाता है और कोर्ट कैसे किस तरह से इस रिट को इशू करता है, किन किन स्थितियों में और किस किस के लिए इसको जारी कर सकता है। तो हम उस रिट के बारे में जानेंगे। तो ये था पूरा मामला।
जैसे ही याचिका पहुंचती है Madras High Court के पास, Madras High Court ने पुलिस को ऑर्डर इश्यू करा कि भाई जो ये जो याचिका आई है इसके माध्यम से आप जाइए, isha foundation के अंतर्गत जो सारी चीजें चल रही हैं। दरअसल ये एक मामला नहीं था, isha foundation के खिलाफ कई सारे और मामले आए थे। यहाँ पर हम बात करेंगे, एक पॉक्सो का भी मामला आया था कि isha foundation के अंदर जो एक डॉक्टर थे उनके द्वारा ही वहां पर रह रही कुछ जो जनजातीय लड़कियां थीं उनके संबंध में कुछ यौन उत्पीड़न जैसी शिकायतें भी आई थी। तो isha foundation के संबंध में ऐसी शिकायतें कई बार बार आ रही थी, ऐसा जो याचिकाकर्ता के वकील थे उनके द्वारा बोला गया। तो हाईकोर्ट ने इसे बहुत ज्यादा सीरियसली लिया और हाईकोर्ट ने पुलिस को ऑर्डर दिया कि आप जाइए, isha foundation में जितने भी लोग रह रहे हैं उनको वेरीफाई कीजिए और वहां पर जो अनियमितताएं या फिर और भी जितने अपराधों के आरोप लगाए जा रहे हैं उन सब के बारे में आप जांच कीजिए और हमें रिपोर्ट प्रस्तुत कीजिए। ये था पूरा मामला। अब इस पूरे मामले की डेवलपमेंट कैसे थी उस डेवलपमेंट को हम देखेंगे। तो Madras High Court के आदेश पर जो डेढ़ सौ पुलिस अधिकारियों के के द्वारा सदगुरु के isha foundation की तलाशी ली गई, पूरा तलाशी अभियान वहां पर चलाया गया। ये जो अभियान था आश्रम में रहने वालों की पूर्ण सत्यापन, उनका वेरिफिकेशन कराया गया और उनके कमरों की तलाशी करी गई। इस चीज पर जो सेंट्रलाइज है ये हमें देखने को मिलेगा। ये जैसा मैंने आपको बताया एक रिटायर्ड प्रोफेसर थे वो जो पिता थे और उनके द्वारा याचिका दायर करी गई थी Madras High Court में। दो बेटियां जैसा मैंने आपको बताया फाउंडेशन में रह रही थी, उनका ब्रेन वॉश करने का आरोप लगाया गया कि हमारी बेटियां हैं उनका ब्रेन वॉश कर दिया गया है, उनकी ऐसी उनका दिमाग है, उनकी दिमागी स्थिति ऐसी बना दी गई है कि वो अब हमसे मिलना भी नहीं चाहती, अपने परिवार से संबंध तोड़ना चाहती हैं और वहां पर उनको इस तरह से रखा गया उनकी मर्जी के खिलाफ, ऐसा इनके द्वारा ये आरोप है जो लगाया गया। अभी जो कोर्ट है Madras High Court है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। हेबियस कॉर्पस जो याचिका है, इस याचिका के दौरान क्योंकि जो पिता थे उनके द्वारा इसी याचिका को जो है दायर कराया गया था। इसको क्या बोलते हैं, तो इसको हिंदी में बोलते हैं हम बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण क्या होता है मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा क्योंकि ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आपको यूपीएससी पीवाईक्यू की बात करूं तो यहां से जो रिट्स हैं यहां से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। उत्प्रेषण के बारे में हम बात करते हैं और प्रतिषेध के बारे में बात करते हैं, यहां से क्वेश्चन आ चुका है। तो क्या पता कल को बंदी प्रत्यक्षीकरण से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए, इसलिए ये आपके लिए ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस दौरान जो जांच करने और रिपोर्ट फाइल करने का आदेश दिया गया जो हमारा Madras High Court है उसके द्वारा। सो जो हमारा Madras High Court है उसने फाउंडेशन के खिलाफ सभी आपराधिक मामलों की रिपोर्ट मांगी, यानी कि जितने भी इस मामले के अलावा जितने और भी अपराधों की रिपोर्ट वहां से आ रही थी, जितने आरोप लगाए जा रहे थे, सबकी रिपोर्ट मांगी गई पुलिस से कि आप सबकी जांच कीजिए और सबके बारे में जो रिपोर्ट है वो हमें प्रस्तुत कीजिए। यहाँ पर कोर्ट के द्वारा जो isha foundation है इसके संस्थापक जग्गी वासुदेव, जिन्हें आप सदगुरु के नाम से जानते हैं, इन्हीं का नाम है जग्गी वासुदेव, इनका नाम है सदगुरु के नाम से जानते हैं। इनके जीवन में स्पष्ट जो विरोधाभास है इन पर सवाल उठाया गया। यानी कि जब ये याचिका पहुंची, जब ये रिट दायर करी गई जो याचिकाकर्ता हैं यानी कि जो पिता हैं उनके द्वारा, तो कोर्ट ने एक बात करी, कोर्ट ने यह बात कही कि भाई अगर मान लीजिए जो जग्गी हैं यानी कि जो सदगुरु हैं उनकी जो खुद की बेटी है उसकी खुद की बेटी को उन्होंने प्रॉपर सेटल करके रखवाया हुआ है, यानी कि वो शादीशुदा हैं और बात करेंगे वो अच्छे तरीके से वेल सेटल्ड है, जबकि उनके द्वारा आरोप ये लगाया गया जबकि जो बाहर की लड़कियां वहां पर रह रही हैं उनको साधु बनने पर बनने पर जो सन्यासी बनने पर उनको मजबूर किया जाता है, उनको बोला जाता है कि वो अपने सिर के बाल हैं वो उनको मुड़वा दें।
और वो साधु और सन्यासी बन के वहां पर रहे हैं और उनके साथ अलग अलग चीज़ें प्रैक्टिस करी जाती हैं, जो कि उनकी जो बेटी है उसको उनको उनके साथ उन चीज़ों को फॉलो नहीं करते, जबकि अन्य जो लोग वहां पर रहते हैं उनसे ऐसी चीज़ें एक्सपेक्टेड करी जाती हैं। तो कोर्ट ने इस चीज़ को बोला कि वो व्यक्ति खुद की बेटी के साथ अलग व्यवहार करते हैं और जो वहां पर अन्य लोग हैं उनके साथ उनका अलग व्यवहार होता है। इस चीज़ पर कोर्ट के द्वारा प्रकाश डाला गया और इस विरोधाभास के बारे में बोला गया कि भाई ये चीज़ थोड़ी सी हमारी समझ के बाहर है। जबकि जो जग्गी वासुदेव की तरफ यानी कि जो सदगुरु थे उनकी तरफ से जो वकील प्रस्तुत हुए थे उन्होंने बोला कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है। तो कोर्ट के द्वारा बोला गया कि भैया आप तो उनकी सिफारिश कर रहे हो, आप तो उनकी तरफ से प्रस्तुत ही हो, इसलिए आप तो बोलोगे नहीं, लेकिन हम यहाँ बैठे हुए हैं जो जिस व्यक्ति ने रिट जारी जो है दायर करी है, जो याची हमारे पास आया है उस याचिकाकर्ता को न्याय देने की हम कोशिश कर रहे हैं, हम सत्यता की जांच करने की कोशिश कर रहे हैं। ये चीज़ कोर्ट के द्वारा बोली गई। जैसा मैंने आपको बताया कि जो जग्गी हैं उन्होंने अपनी बेटी की शादी करवाई प्रॉपर, अच्छे से उनका घर बसवाया और अन्य युवतियों को सिर मुड़वाने और सांसारिक जीवन करने का त्याग करने के लिए और उनके योग केंद्रों में साध्वी के रूप में रहने के लिए क्यों प्रोत्साहित कर रहे हैं, यानी कि जो जग्गी हैं वो ऐसा क्यों कर रहे हैं कि अपनी बेटी के लिए अलग व्यवहार और जो वहां पर लड़कियां अन्य लड़कियां रह रही हैं उनको साध्वी बनने पर सिर मुड़वाने पर क्यों मजबूर किया जा रहा है, क्यों ऐसी चीजें करी जा रही हैं। याचिका में यह आरोप लगाया गया था कि जो फाउंडेशन ने उनकी बेटियों को ऐसे भोजन और दवाइयां दी हैं जिससे उनकी जो संज्ञानात्मक क्षमताएं हैं, यानी कि उनकी जो सोचने विचारने की क्षमताएं हैं, पिता के द्वारा यह आरोप लगाया गया था, जो पिता के वकील थे उनके द्वारा ये चीज़ बोली गई थी, जिसके कारण वे अपने परिवार से सभी संबंध तोड़ने पर मजबूर हो गई हैं। उनके द्वारा ये बात भी कही गई कि जो दोनों बेटियां हैं वो परिवार से कोई भी कैसा भी संबंध नहीं रखना चाहती हैं, ऐसी उनको खाना, ऐसा उनको भोजन, साथ ही साथ जो ब्रेन वॉशिंग है उनकी वो भी करी गई है, ये आरोप उनके द्वारा लगाया गया। इस याचिका में फाउंडेशन में काम कर रहे एक जो डॉक्टर हैं उनके खिलाफ भी पॉक्सो के मामले का भी उल्लेख करा गया, जो याचिकाकर्ता के वकील थे उनके द्वारा, कि भाई ऐसी बात नहीं है कि ये लोग बिल्कुल एकदम क्लियर हैं, इनके इनकी तरफ से कई ऐसे आपराधिक मामले पहले भी आ चुके हैं, यानी कि इनके फाउंडेशन में इनके जो डॉक्टर हैं उनके ऊपर पॉक्सो का मामला दर्ज है। वो जो डॉक्टर थे उनके द्वारा दो जो जनजातीय लड़कियां थीं उनके साथ जो यौन उत्पीड़न जैसा मामला था वो भी जो है दर्ज है, हम यहाँ पर देखेंगे। तो डॉक्टर पर आरोप यह है कि उसने जो आदिवासी सरकारी स्कूल की बारह लड़कियों का जो है यौन उत्पीड़न किया था, यहाँ पर ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। अब फाउंडेशन, ये तो आरोप लगाए गए थे जो हमारे याचिकाकर्ता थे उनके वकील के द्वारा। अब फाउंडेशन का पक्ष क्या था, तो फाउंडेशन के वकील के द्वारा कहा गया कि वयस्कों को, उनके द्वारा यहाँ पर संविधान की बात करी गई, कानून की बात करी गई और बोला गया कि हमारे यहाँ जितनी भी चाहे लड़कियां हों या फिर हमारे यहाँ जितने भी लोग हों वो अपनी मर्जी से आते हैं और यहाँ पर अगर साधु या सन्यासी बनते हैं वो अपनी मर्जी से बनते हैं। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं अठारह साल से ऊपर के जो वयस्क लोग हैं उनको अपना जीवन जीने का और अपना चुनाव करने का अधिकार खुद है।
और उन्होंने ये तर्क भी दिया इसके पीछे कि ऐसी बात नहीं है यहाँ पर जितने लोग आते हैं सारे के सारे लोग साधु बन जाएं, कुछ लोग आते हैं वो योग करते हैं अपना आराम से और वो साधु नहीं बनते, जबकि कुछ ही संख्या में जो लोग अपनी मर्जी से यहाँ पर आके जो है साधु या फिर सन्यासी बनते हैं, इनके द्वारा ये पक्ष अपनी तरफ से रखा गया। ठीक है, तो इनमें से एक आध्यात्मिक मार्ग को अपनाने का विकल्प भी जो है इनके पास शामिल रहता है। जो वयस्क लोग होते हैं इनके द्वारा इनके जो वकील थे, यानी कि जो व्यक्ति अडल्ट हो चुका है उसके सामने पूरा विकल्प की स्वतंत्रता है कि वो चाहे तो सन्यासी रहे, चाहे तो आध्यात्मिक जीवन जो बिताए या फिर अपना जो है सांसारिक जीवन में वो अपना लगा रहे। तो ये बेसिकली इनके द्वारा बोला गया कि एक व्यक्ति का अपना खुद का राइट है और हर व्यक्ति अपनी मर्जी से ही यहाँ पर आता है। अब यहाँ पर बात करेंगे तो जजों ने बेटियों और उनके माता पिता के बीच स्पष्ट दुश्मनी पर भी बात करी, यानी कि उन बेटियों से भी कुछ चीजें बोलेंगी। जब हेबियस कॉर्पस यानी कि हम बात करेंगे जब ये जो हमारी रिट है ये दायर करी गई थी, यानी कि ऑर्डर दिया गया था कोर्ट के द्वारा कि इन दोनों बेटियों को लाके हमारे सामने प्रस्तुत कीजिए कोर्ट में, तो जब वो दोनों लड़कियां आई तो उन दोनों लड़कियों से हाई कोर्ट के जो बेंच थे उन जजों ने ये कहा कि आप ये लोग कर क्या रहे हो, अगर आप अपनी मर्जी से भी यहाँ isha foundation में रह रहे हो और आप कह रहे हो कि हम आध्यात्मिक जीवन जी रहे हैं, तो ये अगर आप अपने माता पिता को इग्नोर करके जिस आध्यात्मिक जीवन की ओर आप जा रहे हैं ये अपने आप में एक पाप है। यानी कि एक बेसिकली जो कोर्ट के जजेस थे उनके द्वारा जो बेटियां थी उनको समझाने की कोशिश करी गई, उनके द्वारा कुछ चीज़ें जो उनके द्वारा उनको जो जजेस को ठीक लग रहा था एक एज अ ह्यूमन बीइंग भी और यानी कि कानून के तहत वो सारी चीज़ें समझाने की कोशिश करी गई। इसके अलावा कोर्ट ने एक मामले और मतलब एक इस मामले को एक कदम और आगे बढ़ाया और जो अतिरिक्त लोक अभियोजक जो थे ई राजतिलक, इनको 4 अक्टूबर तक व्यापक स्थिति में रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए बो, बोला गया, इनको निर्देश दिया गया। isha foundation की तरफ से कुछ स्टेटमेंट आता है, इन्होंने सीधी सी बात है अपना बचाव करेंगे ये। इनके द्वारा बोला गया कि वे लोगों से शादी करने या साधु बनने के लिए नहीं कहते, ये व्यक्तिगत चुनाव है हर व्यक्ति का। उन्होंने कहा कि ईशा योग केंद्र कई व्यक्तियों की मेजबानी करता है और केवल कुछ ही लोग यहाँ साधु बनने का चयन करते हैं। ये उनकी तरफ से बोला गया, जो ईशा जो isha foundation है इनकी तरफ से जो स्टेटमेंट है वो निकल के आया। अब आ जाता है आपका पॉलिटी वाला जो कॉन्सेप्ट है ये, यानी कि मैं आपसे बात करूं कि जो कोर्ट के द्वारा, जो Madras High Court के द्वारा जो ऑर्डर इश्यू कराया गया था, यानी कि जो पिता थे उनके द्वारा ये जो याचिका दायर करी गई थी, ये बेसिकली एक रिट दायर करी गई थी कोर्ट के अंदर। अब ये बंदी प्रत्यक्षीकरण होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम हेबियस कॉर्पस के नाम से जानते हैं, इंग्लिश में इसको बोलते हैं। अब ये है क्या, आप में से बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे। तो ये बेसिकली ये जो हमारा रिट वाला चैप्टर है ना, जो हम फंडामेंटल राइट पढ़ते हैं, उस चैप्टर में हमारा ये आता है। अब ये रिटें होती क्या हैं, ये रिट का ही एक प्रकार है। दोस्तों पहले तो मैं आपको ये बता देता हूं ये रिट होती क्या है। उससे पहले आप ये जान लीजिए कि ये जो रिट है ना पांच प्रकार की होती है, और इन पांच प्रकार में से जो एक प्रकार होता है वो होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण।
अब ये रिटें क्या होती हैं? दरअसल रिटें एक ऐसे कानूनी या फिर संवैधानिक उपकरण होते हैं जो व्यक्ति के अधिकारों को बचाने के लिए कोर्ट के द्वारा इश्यू करे जाते हैं। कोर्ट के द्वारा जारी किए गए एक ऐसे आदेश होते हैं जिसके विरुद्ध इनको जारी किया जाता है, उनको इसको फॉलो करना ही होता है। तो जो मैंने आपको पांच बताया, इनमें से बंदी प्रत्यक्षीकरण होता है, एक परमादेश होता है आपका, एक प्रतिषेध होता है आपका, एक उत्प्रेषण होगा और एक जो अंत में हम देखते हैं वो उसे हम को वारंटो बोलते हैं। अब हम सारे जो हमारे रिट है उनके बारे में तो बात नहीं करेंगे क्योंकि ये अपने आप में एक पूरा अपना टॉपिक हो जाएगा। तो हम यहाँ बात कर लेते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण के बारे में, जो Madras High Court के द्वारा इस मामले में isha foundation वाले मामले में जिसको जारी करा गया। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है सिंपल सा, ब्रिंग द बॉडी, ठीक है, ब्रिंग द बॉडी, यानी कि बंदी प्रत्यक्षीकरण। इसको आप इसका जो नाम है उसको समझने की कोशिश कीजिए। बंदी प्रत्यक्षीकरण नाम की जब रिट जारी करी जाती है कोर्ट के द्वारा, तो इसमें यह बोला जाता है कि अगर ये बेसिकली, पहले मैं आपको बता दूं तो इसको निजी और गवर्नमेंट दोनों अथॉरिटी के खिलाफ जारी किया जा सकता है। यहां पर इस मामले में आप देखेंगे कि जो isha foundation है, isha foundation के मामले में निजी जो व्यक्ति थे या फिर संस्थान था उसके खिलाफ भी इसको जारी करा गया। अब इसमें यह चीज बोली जाती है कि आपने जिस व्यक्ति को कानूनी या फिर गैर वैधानिक तरीके से आपने जिस व्यक्ति को बंदी बना के रखा हुआ है उस व्यक्ति को आप हमारे सामने यानी कि कोर्ट के सामने प्रस्तुत कीजिए और हम जांच करेंगे कि अगर आपने इलीगल तरीके से इन व्यक्तियों को अगर आपने जो डिटेन करके रखा हुआ है या फिर अपहरण करके रखा हुआ है, अगर ये इलीगल है तो फिर हम उसको मुक्त कराएंगे और सजा देंगे जो जिसने भी इसको इनको डिटेन किया है। तो एग्जैक्टली यहाँ पर जो पिता थे उन पिता के द्वारा इसी बंदी प्रत्यक्षीकरण नाम की जो रिट थी इसको जो है दायर करा गया था कोर्ट में और उनके द्वारा ये चीज़ बोला गया था कि जो मेरी बेटियां हैं उनको ज़बरदस्ती isha foundation में रखा गया है। और इसी रिट के माध्यम से कोर्ट ने ऑर्डर दिया था पुलिस को कि भाई आप जाइए, जांच पड़ताल कीजिए, चेक कीजिए। और isha foundation को भी ऑर्डर जारी करा था इसी रिट के माध्यम से कि जो दो लड़कियां हैं आप उनको हमारे सामने प्रस्तुत कीजिए, हम उसकी वैधानिकता की जांच करेंगे, क्या आपने उनको अवैधानिक तरीके से तो नहीं रखा हुआ isha foundation में। तो ये था हमारा बेसिकली पूरा मामला। अब मैं आपको थोड़ा सा और बता दूं रिट के मामले में। तो दोस्तों ये जो हमारे जो कोर्ट के ऑर्डर होते हैं इनको हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों के द्वारा जो है जारी किया जाता है। अगर मैं आपको बताऊं जो सुप्रीम कोर्ट है उसको आर्टिकल 32 के तहत ये जो रिट है उनको जारी करने की शक्ति प्राप्त होती है, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट होता है वो केवल और केवल फंडामेंटल राइट के मामले में ही रिट जारी कर सकता है। जबकि अगर हमारे हाई कोर्ट के बारे में बात करें तो अनुच्छेद 226 के तहत इसके द्वारा जो रिटें हैं ये जारी करी जाती हैं। लेकिन ध्यान रखेंगे आप, एक चीज ध्यान रखने वाली बात यह है कि हाई कोर्ट के द्वारा जो रिट जारी करी जाएंगी वो फंडामेंटल राइट के साथ साथ अन्य जो मामले होते हैं उन मामलों के लिए भी रिट जारी करी जा सकती है। तो जो Madras High Court है उसके द्वारा जो रिट जारी करी जाएगी वो आर्टिकल 226 के तहत आएगी। ये होता है हमारा पूरा रिट का एक कॉन्सेप्ट। क्या था मामला, कैसे कनेक्टेड है ये बंदी प्रत्यक्षीकरण से।
होपफुली आपको पूरा मामला समझ में आया होगा। और जो 4 अक्टूबर है उस तक का टाइम दिया गया है, आगे आने वाला जो अपडेट होगा वो भी देख लिया जाएगा कि क्या कोर्ट का ऑर्डर रहेगा। हमारे लिए ज़रूरी था बंदी प्रत्यक्षीकरण को समझना और उस केस की सहायता से हम समझना, ताकि कभी ज़रूरत पड़े तो हम इस चीज़ को कोर्ट भी कर सकते हैं कि कोर्ट कैसे प्रैक्टिकली ये जो रिट है इस रिट का यूज़ करता है। तो होपफुली ये सारी जो चीज़ है, पूरा जो केस था आपके समझ में आया होगा, आपको अच्छा लगा होगा। अगर सेशन आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपना प्यार ज़रूर दिखाएँ। अगर आपका कोई भी सुझाव या फिर कोई शिकायत है तो आप जो कमेंट सेक्शन है इसमें ड्रॉप कर सकते हैं। आप खुले दिल से, तहे दिल से आमंत्रित हैं। तो अगले सेशन में आपसे जल्द मुलाकात होगी। और हाँ, अगर आप लोग अगर डेली न्यूज़ एनालिसिस है जो कि इसी चैनल पे सुबह 9 बजे डेली मेरे द्वारा लिया जाता है, अगर आप वहां पर नहीं आते हैं तो आप डेफिनेटली आइए। वहां पर द हिंदू न्यूज़पेपर को हम डिकोड करते हैं बहुत ही ईजी लैंग्वेज में, जो भी हमारी खबरें होती हैं उनको हिंदी में और एकदम प्योरली और एकदम ईजी लैंग्वेज में उनको वहाँ पर कराता हूँ, तो उसको बहुत सारे लोग पसंद करते हैं। अगर आप एक बार आएंगे तो आप एक बार आके देखेंगे कि बहुत छोटे समय में आप अपने अंदर एक आत्मविश्वास है उसको फील कर पाएंगे। तो मिलते हैं आपसे 9 बजे और डेली current affairs की वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much. जय हिंद।
अभी मैंने आपको बताया था कि।